हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत करता हूं आपका बद्रा क्लासेस ट्यूटोरियल में। स्टूडेंट, आज के टॉपिक में मैं आपको जो टीच करवाने वाला हूं वो है स्टूडेंट्स ईंधन। ईंधन मेनली क्या होता है स्टूडेंट्स, हर वो चीज़ जो जलने पे हमें क्या देती है, उष्मा या ये कह सकते हो ऊर्जा देती है, वो हमारे लिए क्या होगी, ईंधन होगी। तो इसके अंदर अपने आज पहले तो इंट्रो बता देता हूं कि क्या-क्या टॉपिक इसमें कवर होंगे इस आपके 20 से 25 मिनट, मिनट के वीडियो में, कि एलपीजी गैस के बारे में, सीएनजी गैस के बारे में, प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर गैस के बारे में, देन इसके अलावा अगर अपने लेके चलेंगे तो गोबर गैस के बारे में, देन इसके अलावा वाटर गैस के बारे में, ये अपने पास होंगे इधर इन गैसों से। इसके अलावा स्टूडेंट्स अपने जो दूसरे नंबर पे स्टडी करेंगे वो स्टडी करेंगे कोयले के बारे में। कोयला जो अलग-अलग आपका रहता है, कहाँ से उत्पत्ति होती है, से लेके मैं कहता हूँ कि ये वीडियो एंड तक देखिएगा। और अगर आपको ये वीडियो फुली मैं कहूँगा टाइम वसूल, जैसे कहते हैं ना पैसा वसूल मूवी थी कोई, ये मैं कहूँगा आपका टाइम वसूल है और आप इसको लाइक किए बिना नहीं रह पाओगे स्टूडेंट्स। तीसरा, इसमें कोयले जो अलग-अलग एंथ्रासाइट, बिटोमिन और आपका पीट और क्या इसके रीजन क्या है, क्वालिटी क्या है उसकी, वो चीज़ के बारे में मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा स्टूडेंट्स मैं आपको द्रव पेट्रोलियम इसके अंदर आपने स्टडी करेंगे स्टूडेंट्स, लाइक पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल जिसको केरोसिन, और इसके अलावा भी कुछ और पॉइंट फैक्ट आपके साथ शेयर करने वाला हूं। वो सारी चीज अपने इसके अंदर स्टडी करके चलेंगे स्टूडेंट्स। लगभग बड़ी-बड़ी बातें जो रहेंगी वो अपने पास स्टूडेंट्स इनकी रहेगी और कहां से इनकी उत्पत्ति होती है उसके ऊपर अपने पास रहेगा। अब जो इस टॉपिक की शुरुआत होती है तो मैं आपको बता देता हूँ, इस टॉपिक की अपने शुरुआत करेंगे स्टूडेंट्स, यानी कि ईंधन की जो मैं शुरुआत आपका करूंगा, मैं आपको बता देता हूँ स्टूडेंट्स ईंधन दो प्रकार का रहता है मेनली। एक वो ईंधन होता है स्टूडेंट्स जिसको ये कह सकते हैं कि ये समाप्त हो जाएगा आपका, और एक होता है जो आपका कभी समाप्त नहीं होगा। जो कभी समाप्त नहीं होगा ना उसको अक्षय ऊर्जा बोलते हैं। ये पढ़ोगे तो इसको अक्षय यानी कि जिसका कभी भी क्षय ना हो, अक्षय जिसका कभी भी क्षय ना हो, यानी कि एक हिसाब से देखा जाए तो ये रिप्रोड्यूस होती जाती है, यानी कि इसको अगर अपने बात करके चलेंगे तो ये वो ऊर्जा हो गई स्टूडेंट जो पुनः उत्पादित होती रहती है और इसके भंडार असीमित अपने आप में। फॉर एग्जाम्पल सूर्य की बात करके चले, सूर्य से अपने को प्रकाश मिलता है तो वो अपने को पता है हमेशा ही आपको अवेलेबल रहता है। देन अगर अपने बात करके चले वायु, ये भी अपने को पता है कि समाप्त कभी भी नहीं होगी ये वाली चीजें। तो ये जो सूर्य है से, जैसे अपने सूर्य से जो सौर ऊर्जा की बात करते हैं, सौर ऊर्जा किसका उदाहरण है स्टूडेंट्स, वो आपका अक्षय का उदाहरण है। जबकि दूसरे बात आती है स्टूडेंट्स समाप्त होने वाले की बात करके चलें, समाप्त होने वाले, इसी के, इसी को नाम एक नया दे दिया जाता है जिसको बोल दिया जाता है नवीनीकरण, नवीनीकरण, और ये हो जाएगा आपका अनवीनीकरण, अनवीनीकरण, यानी कि जिसका, अ, नवीनीकरण मतलब नया बनाया जा सके, जिसको नया ना बनाया जा सके। इसमें समाप्त होने की अगर मैं बात बताऊंगा आपको तो स्टूडेंट आपको पता है जाए कोयला, प्रकृति के गर्भ में कोयला लिमिटेड, लिमिटेड है, लकड़ी, लकड़ी जिससे अपने कोयले को जनरेट करते हैं, देन पेट्रोल, देन डीजल, ये जितने भी आपके पास रहेंगे ये सारे के सारे स्टूडेंट्स अपने आप में क्या है, समाप्त होने वाले ईंधन रहेंगे। अब बात आती है कि स्टूडेंट ईंधन की एक खास बात रहती है कि ईंधन में कार्बन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? कार्बन। हर वो चीज जो जलने पे धुआं देती है काले रंग का, उसमें कार्बन पाया जाता है और कार्बन ही स्टूडेंट्स अपने को क्या देता है, ऊर्जा देता है। सूर्य से जो अपने को ऊर्जा मिलती है इसका सबसे बड़ा सोर्स कौन सा है आपका? हाइड्रोजन गैस है स्टूडेंट्स। और आपको जो ऊर्जा अपने को इसको मिली, अपने उसको कन्वर्ट करते हैं अलग अलग रूप के अंदर। अब अपने ना वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं कि कौन कौन से टाइप की अपने को ऊर्जा या किस किस तरीके से मिलती है। सबसे पहले अपने उठाएंगे ना वो इस टॉपिक के अंदर उठाने वाले हैं स्टूडेंट्स कोयला। क्या उठाने वाले हैं? कोयला। कोयला क्या चीज है पहले तो मैं आपको इसके बारे में बता देता हूं स्टूडेंट्स। स्टूडेंट जब ये हमारी पृथ्वी की बात करें ना, तो ये पृथ्वी जब ठंडी हुई थी, यानी कि एक आग का गोला थी, ये तो आपको पता ही कि हमारी पृथ्वी कभी आग का गोला थी, आग का ये गोला थी स्टूडेंट। जब ये आग का गोला धीरे धीरे ठंडा हुआ तो ठंडा होने के बाद स्टूडेंट्स ये क्या हुआ कि कई जगह ज्वालामुखी अपने को पता लगे बन गए, क्योंकि पृथ्वी के गर्भ में तो आज भी क्या है, यहाँ पे ये क्या आग है। जब ये ज्वालामुखी का विस्फोट होता है तो यहाँ से निकलता है लावा। क्या निकलता है? लावा। इसके ज्वालामुखी के विस्फोट से ना स्टूडेंट यहाँ पे निकला लावा। इस लावे के अंदर स्टूडेंट्स, इस लावे के अंदर ना अपने को अलग अलग खनिज मिले, खनिज मिले। खनिज कैसे, जैसे अपने इसको कह सकते हैं बेसाल्ट टाइप की चट्टानें मिल गई, इसके अंदर ग्रेफाइट हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ये सारी चीजें थी। और इन चट्टानों को, इस तरीके की चट्टानों को नाम दिया गया आग्नेय, क्योंकि आग से इसकी उत्पत्ति हुई आग्नेय चट्टान। समझ आई ये वाली चीज। दूसरे नंबर पे स्टूडेंट उत्पत्ति हुई, दूसरे नंबर पे जो ये वाली जो चट्टानें थी, पहली चट्टानें थी आग्नेय, आग्नेय चट्टानों के अंदर अपने को क्या मिलता है? खनिज पदार्थ। अगर अपने से क्वेश्चन पूछा खनिज पदार्थ किस प्रकार की चट्टान मिलता है, खनिज पदार्थ अपने को मिलता है स्टूडेंट्स आग्नेय चट्टान। दूसरे नंबर पे आई थी स्टूडेंट जो पृथ्वी के गर्भ में आज भी है, वो है अवसादी, अवसादी चट्टान। अवसादी का मतलब अवशेष, क्या अवशेष? आप इसको ये कह सकते हो कि मनुष्य के जो शरीर के, जैसे अपने को पता होगा कभी बाढ़ आई तो ये पूरी की पूरी पृथ्वी जब पलट गई थी स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट उस दौरान ये चट्टानें नीचे थी और गर्भ में ये बनी और इससे बना स्टूडेंट्स पेट्रोलियम पदार्थ, जिसे कच्चा तेल पेट्रोल वगैरह अपने को धरती के गर्भ से मिलता है ना। और इसके अलावा अपने को दूसरे नंबर पे क्या मिला था स्टूडेंट्स? कोयला। दूसरे टाइप के चट्टानें। अगर अपने से पूछा जाए कोयला किस प्रकार की चट्टानों से या पेट्रोलियम पदार्थ किस प्रकार की चट्टानों से प्राप्त होता है, तो अपना आंसर क्या होना चाहिए? अवसादी चट्टानों से प्राप्त होता है। ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। तीसरे नंबर पे स्टूडेंट जो आई वो चट्टान का नाम था कायांतरित। क्या? कायांतरित। जो ये चट्टानें थी, इन चट्टानों बड़े लंबे टाइम पहले स्टूडेंट इनके रूप में परिवर्तन आता गया और इन्होंने स्टूडेंट्स इनकी काया, रूप का मतलब काया, काया में परिवर्तन आता गया और ये जो चट्टानें थी इन्होंने रूप ले लिया इमारती पत्थर का।
मतलब लाइक संगमरमर, संगमरमर का, संगमरमर का रूप ले लिया। अब अपने को आज जो स्टडी करना है अभी इस सेशन के अंदर, तो मैं आपको कोयला और पेट्रोलियम पदार्थ के बारे में बताता हूँ। स्टूडेंट, <clears throat> एक अच्छे कोयले की खासियत क्या है? एक अच्छे कोयले की खासियत यह है कि जिसका उष्मा का मान ज़्यादा होगा वो अच्छा कोयला होगा। उसके उष्मा के मान को अपने किलो कैलोरी के अंदर मापते हैं, क्योंकि कैलोरी आपको ध्यान होगा उष्मा का मात्रक माना जाता है। अब स्टूडेंट कोयले थे चार प्रकार के होते हैं स्टूडेंट। सबसे पहले नंबर पे आता है एंथ्रेसाइट, दूसरे नंबर पे अगर मैं लेके चलूंगा तो लेके चलते हैं अपने बिटुमिन, तीसरे नंबर पे आता है लिग्नाइट और चौथे नंबर पे आता है पीट। ये एंथ्रेसाइट जो है ना, ये सबसे उत्तम किस्म का कोयला है, सबसे उत्तम किस्म का कोयला है। इसके अगर अपने इसको जब जलाते हैं ना स्टूडेंट, तो इसकी जो ऊर्जा यानी कि जो उष्मा का मान, मान है ना एंथ्रेसाइट का, वो स्टूडेंट्स 90 से 98% है। यानी कि ये कह सकते हैं कि ये सबसे उच्च क्वालिटी का है। ये भंगुर होता है कोयला। देखो कार्बन कोई भी ले लो, कार्बन का जो नेचर है ना वो ये है कि ये भंगुर प्रकृति होगी। भंगुर का मतलब चोट करने पे ये टूटता है। कार्बन के अपने तीन अपरूप पड़ते हैं स्टूडेंट। हीरा जो सबसे कठोर पदार्थ के रूप में प्रकृति का सबसे कठोर पदार्थ, क्योंकि इसकी चतुष्फलकीय संरचना के कारण हीरा अपने को पता है सबसे कठोर पदार्थ होता है। नंबर दो पे अपने पाते हैं ग्रेफाइट। इसमें एक फ्री इलेक्ट्रॉन पाए जाने के कारण स्टूडेंट ये थोड़ा सॉफ्ट होता है और विद्युत के प्रति चालकता भी दर्शाता है। तीसरा आता है फुलरिन। फुलरिन क्या है, इसकी संरचना होती है गोल गेंद के समान, गोल गेंद के समान इसकी संरचना होती है। मैंने क्या बोला, एंथ्रासाइट की खासियत क्या है, भंगुर होगा, प्योर काले रंग का स्टूडेंट ये वाला आपका रहेगा और ये कठोर भी होगा। ये इसकी प्रकृति। जो चीज़ कठोर होगी ना उसको भंगुर का मतलब होता है चोट करोगे ना तो इसकी परत नहीं बनेगी, ये टूट जाएगा। तो आप हीरे को, ग्रेफाइट को, इनको तोड़ोगे तो टूट जाते हैं ये। तो एंथ्रेसाइट की ये खास बात रहती है। अब मैं यहाँ से आपको बता देता हूँ, ये कोयला अपने भारत में सबसे ज़्यादा पाया जाता है झारखंड में। कहाँ पे पाया जाता है? झारखंड में। ये ध्यान रखने वाली बात है। देन नंबर दो पे आया स्टूडेंट बिटुमिन। बिट्टू किसी लड़के का नाम लगता है ना, तो आपको ध्यान रखना है कि जो घरों में अपने लकड़ी जलाते हैं, घरों में लकड़ी जलाने पर बनने वाला कोयला, जो कोयला है वो कौन सा होगा स्टूडेंट्स, आपका बिटुमिन होगा। और इसकी जो ऊष्मा का मान है वो स्टूडेंट्स होता है 80 से 87 प्रतिशत। यानी कि ये अगर अपने बात करें, ये नंबर एक पे है तो ये नंबर दो पे है, ये नंबर तीन पे और ये नंबर क्वालिटी के मामले में क्या आपका चार पे है। ये भी स्टूडेंट्स आपको पता है काला रंग होता है, चमकीला होता है, ठीक है, कठोर इसकी तुलना में थोड़ा कम होता है ये आपका, बड़ी बात जो इसके अंदर ये चीज़ है, ठीक है। देन तीसरे नंबर पे आया स्टूडेंट्स लिग्नाइट कोयला। इसको स्टूडेंट भूरा कोयला भी बोलते हैं। इसमें जल वाष्प के कण ज्यादा होते हैं, जल वाष्प के कारण ज़्यादा होते हैं, इसके कारण ये जलने पे ना स्टूडेंट्स क्या करता है, धुआं ज़्यादा देता है, यानी कि धुआं अधिक देगा ये। और इसकी अंदर जो ऊष्मा की मात्रा है वो बहुत कम होती है, सतासठ परसेंट के अराउंड रहती है, ठीक है ना। और धुआं अधिक देता है ये, आपको ये वाला ध्यान रखना है। इसके जो सर्वाधिक भंडार हैं आपको ध्यान होगा राजस्थान के अंदर है इसके। अगर क्वेश्चन आ जाए लिग्नाइट कोयले के भंडार कहाँ पे, राजस्थान के अंदर। देन नंबर चार पे अपने पास आया पीट। पीट सबसे घटिया किस्म का कोयला, पीट के आपका सबसे घटिया किस्म का कोयला है स्टूडेंट्स। जो मृत वनस्पति होती है आपकी, पेड़ पौधे या मनुष्य की बात करें, वो सबसे पहले कन्वर्ट होते हैं, वो पीट के अंदर कन्वर्ट होते हैं स्टूडेंट्स। और ये ना जलने पर, इस क्योंकि इसके अंदर वाष्प की मात्रा सबसे अधिक होती है, वाष्प, जल वाष्प की मात्रा सबसे अधिक होती है, इसलिए जलने पर धुआं ज़्यादा देता है, जलता कम है। तो ये आपका सबसे घटिया किस्म का कोयला आ जाएगा। समझ आइए वाली, ये बात मैंने बता दी आपको कोयले के बारे में। अब अपने पास ईंधन और कौन कौन से थे, सी एन जी की बात करते हैं। C N G, C N G को अगर अपने कभी भी पढ़ते हैं तो स्टूडेंट इसका मेनली क्या रहता है, कॉम्प्रेस नेचुरल गैस। कॉम्प्रेस यानी कि संपीड़ित प्राकृतिक गैस। अब आपको एक बात ध्यान रखनी है, हमारी जो प्रकृति है ना, इसकी गर्भ में स्टूडेंट जो गैस पाई जाती है सबसे ज्यादा वो है सी एच फोर, जिसको कहते हैं अपने मीथेन। इसी को ही प्राकृतिक गैस कहा जाता है। प्राकृतिक गैस किसको कहा जाता है, सी एच फोर। क्वेश्चन आ जाए कि सबसे ज्यादा उष्मा का मान किसका होता है, किलो कैलोरी मान किसका सबसे ज्यादा होता है, इसका सबसे ज्यादा होता है। तो यहाँ पे सर्वाधिक उष्मा की मात्रा किलो कैलोरी में, ये चीज आपको ध्यान रखनी है बिट इसकी। अब बात आती है कि ये जो ये अगर इस मीथेन के बारे में अपने से पूछा जाए, क्योंकि मैं आपको जो टॉपिक बताऊंगा ना स्टूडेंट, आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। आप एसएससी या railway एग्जाम दे रहे हैं, मैं इसी की गारंटी देता हूं इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाएगा। और अगर आप इसके अलावा भी बड़े एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं, जैसे टीचर का कोई थर्ड ग्रेड रीट का दे रहा है या कोई दे रहा है, तो उनमें भी ये क्वेश्चन डायरेक्टली पुट होते हैं। और बद्रा क्लासेस ट्यूटोरियल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए स्टूडेंट्स। अब मीथेन की अगर मैं बात बताऊँ तो क्वेश्चन कई बार आ जाता है, क्योंकि देखो ये वैसे ये है रंगहीन, गंधहीन, ज्वलनशील, दम गोटू गैस, दम गोटू गैस है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, नॉर्मली मैंने इसकी नेचर बता दी कि ये रंगहीन, गंधहीन, ज्वलनशील और दम गोटू गैस है, परंतु स्टूडेंट ये वाली जो गैस है ना, ये ज़्यादातर आपको वहां मिलेगी, ज़्यादातर वहां मिलेगी जहां हरा रंग होगा, हरा रंग की अधिकता, यानी कि ये सिग्नल है इसका।
कैसे? आपने स्टूडेंट्स ठहरा हुआ पानी देखा होगा, ठहरा हुआ पानी जिसमें काई बन जाती है, बन जाती है ना, उस काई में जो बुलबुले बनते हैं उन बुलबुलों में स्टूडेंट पूछा जाता है कौन सी गैस पाई जाती है ठहरे हुए पानी में जो बुलबुले बनते हैं, वहां पे आपको ध्यान रखना है मीथेन। गोबर गैस के नाम से क्वेश्चन आ जाएगा, गोबर गैस का प्रमुख घटक, गोबर गैस का प्रमुख घटक ध्यान रखना है कौन सा है, मीथेन। क्वेश्चन अपने पास आ जाएगा, पशु जो होते हैं, क्वेश्चन आ जाएगा पशु जुगाली करते हैं तो कौन सी गैस को छोड़ते हैं, तो ध्यान रखना है मीथेन। जो गाय अपने देखते हैं ना, जुगाली का मतलब समझ गए होगे स्टूडेंट्स आप, जुगाली का मेन मतलब क्या होता है कि जब पशु खाना वाना खा लेते हैं तो उसके बाद वो स्टूडेंट्स क्या करते हैं, मुँह को उस खाने को बार बार रिपीट करते हैं, तो आपको ध्यान रखना है उसमें कौन सी पाई जाती है, मीथेन। धान के खेत में क्वेश्चन आता है रात्रि को नहीं सोना चाहिए, धान के खेत में रात्रि को नहीं सोना चाहिए, क्यों? क्योंकि रात्रि में ना ये मीथेन गैस का उत्सर्जन करता है। इसके अलावा कई बार आपने देखा होगा क्वेश्चन आएगा कोयले की खान में, कोयले की खान में विस्फोट का प्रमुख कारण कौन सी गैस है, तो आपको ध्यान रखना है मीथेन। देखो जहां से भी बन सकता था मैंने वो पॉसिबल थिंग इसके अंदर एडअप कर दी है। इसके अलावा अपने से क्या पूछा जा सकता है, इसके अलावा एक बात ध्यान रखना है कि ये वैसे अगर ना मीथेन गैस के कोई डायरेक्ट टच में आ जाए, सी एच फोर के डायरेक्ट टच में आता है, देखो आपको पता होगा आपने अल्कोहल नाम सुना होगा, शराब जिसको बोलते हैं, C two H five O H, ये क्या है, शराब है। बट अगर स्टूडेंट मीथेन या मीथेन से बनी हुई कोई भी चीज़ के टच में इंसान आ जाता है तो स्टूडेंट ये आदमी को अंधा बना देती है। क्या बना देगा, अंधा बना देगा, ये चीज़ ध्यान रखना है। अल्कोहल कई बार वो कहते हैं ना दम शराब जहरीली हो गई, वो जहरीली का मतलब क्या था, जो ये घटक है ना, ये घटक कहीं ना कहीं कन्वर्ट हो गया इसके अंदर। तीसरी नेक्स्ट बात, आपने वरुण ग्रह का नाम सुना होगा, वरुण ग्रह, आप अगर इसको देखोगे तो इसका रंग हरा है, तो कौन सा क्यों हरा है, क्योंकि वहां पे मीथेन गैस के दिखता है। तो आपको नेचुरल गैस के बारे में जो जो बातें पता थी या बता सकता था मैं, मैंने मैक्सिमम वो बातें बातें आपसे शेयर कर दी हैं और लगभग आपका क्वेश्चन है वो यहाँ से क्रिएट हो जाएगा स्टूडेंट्स। इस गैस को, कॉम्प्रेस नेचुरल गैस को स्टूडेंट प्राकृतिक गैस कहा जाता है। वाहनों में वर्तमान में इन्हीं का ज़्यादा यूज़ किया जाता है। इसकी ऊष्मा का मान सबसे ज़्यादा होता है। क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, ये और कार्बन डाइऑक्साइड गैस, ये मैंने क्या बोला, ये प्रदूषण नहीं करती हैं, नहीं करती, परंतु परंतु ये क्वेश्चन अभी अभी हाल ही के अंदर रीट एग्जाम में भी पूछा गया था, परंतु ये क्या करती हैं स्टूडेंट्स, हरित ग्रह प्रभाव, सुना होगा हरित गृह प्रभाव के लिए जिम्मेवार गैस है, के लिए जिम्मेवार गैस है। अब आपको बताता हूँ हरित गृह प्रभाव मेनली होता क्या है। स्टूडेंट्स एक्चुअल में क्या था, हरे रंग को एक आपने देखा होगा घर से बनाया जाता है जिसके अंदर सब्जी वगैरह का प्रोडक्शन किया जाता है। इसका मतलब क्या होता है, इसके अंदर स्टूडेंट जो टेम्परेचर आपको बना के रखना है ना वो बनता है। बट आप देख रहे हो पृथ्वी के ऊपर टेम्परेचर बढ़ रहा है, तो क्वेश्चन अगने से ये पूछा जा सकता है कि पृथ्वी का जो तापमान तेजी से बढ़ रहा है इन दिनों, उसके लिए प्रमुखतः कौन सी गैसें जिम्मेवार है, तो आपको ध्यान रखना है कार्बन डाइऑक्साइड और आपके ध्यान रखना है कौन सी आपकी मीथेन। ये दो गैसें स्टूडेंट सबसे ज़्यादा जिम्मेवार गैसें मानी जाती हैं स्टूडेंट। समझ आइए वाली चीज़ आपको। नैन आगे बढ़ते हैं अपने, इस मीथेन हो गया आपकी, इसके बाद अपने पास कौन सी आ जाएगी स्टूडेंट्स, सीएनजी हो गया आपका, एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस, द्रवित पेट्रोलियम गैस। देखो क्वेश्चन आता है, इसी को ही कहा जाता है कुकिंग गैस। कुकिंग गैस का पूछ लेगा क्या फॉर्मूला, कौन कौन से उसके घटक होते हैं, इसी को ही कहा जाता है रसोई गैस। समझ गए वाली चीज। इसके प्रमुख घटक कौन कौन से हैं, ब्यूटेन प्लस प्रोपेन इसके प्रमुख घटक हैं। अब आपको ध्यान रखना है कि ये जो दोनों गैसें हैं ना, ये वाली दोनों गैसें जो मैंने बताई हैं आपको, ब्यूटेन और प्रोपेन, ये दोनों ही ना स्टूडेंट्स गंधहीन है, मतलब इनके अंदर स्मेल नहीं आती। इसलिए अब अपने देखते हैं घर में तो रसोई के अंदर रिसाव होता है तो अपने को स्मेल आती है, वो इसलिए आती है क्योंकि स्टूडेंट इनके अंदर एक प्रोडक्ट मिला दिया जाता है जिसका नाम है मरकैप्टन। क्या? मरकैप्टन के नाम से मिला दिया जाता है। दोनों मिला सकते हैं, या तो वो एथाइल मरकैप्टन मिला देगा वो स्मेल के लिए, या वो मिथाइल मिला देगा। मेन जो चीज़ है वो क्या है, इसको फॉर्मुलेट करूं C two H five S H, इसको एस एच के रिगार्डिंग इसको अपने स्टूडेंट्स कंसिडर करते हैं। ये मिलाते हैं ना तो अपने को जो स्मेल आती है ना वो इसी के कारण स्टूडेंट आपको ध्यान रखना है, जो स्मेल आती है वो इसके कारण आती है, यानी कि एथाइल मरकैप्टन के कारण आती है। मेन अगर पूछा जाए तो मैंने क्या बोला, आपको ध्यान रखना है मरकैप्टन ध्यान रखना है स्टूडेंट। समझ आइए वाली बात आपको। ये आपके पास लगभग आपके पास कवर अप हो गए। अब दो चीज़ें अपने को ध्यान रखनी होगी। मैंने आपको बताया था कि स्टूडेंट्स की आप एक प्रोड्यूसर गैस के बारे में अपने थोड़ा सा कवर अप कर लेते हैं। प्रोड्यूसर गैस, देखो प्रोड्यूसर गैस की अगर बात आ जाए ना तो आपको ध्यान रखना है कि प्रोड्यूसर गैस का जो प्रमुख घटक है ना वो है नाइट्रोजन प्लस कार्बन मोनोऑक्साइड। और अगर अपने पास आ जाए जल गैस, बाकी भी चीजें इसके अंदर आएंगी पर बहुत कम रहेंगी, पर ज्यादा मात्रा लगभग ये मान के चलो आप इक्यावन परसेंट तो ये पाई जाएगी इसके अंदर और सत्ताईस परसेंट इसके अंदर ये पाई जाएगी। बात आ जाती है इसके बाद जल गैस या जिसको अपने वाटर गैस के रिगार्डिंग भी कह सकते हैं इसको, क्या वाटर या जल गैस की बात की जाए तो इसके अंदर मेनली जो बात करके चले अपने वाटर गैस की बात करें तो इसके अंदर स्टूडेंट्स लगभग इकतीस परसेंट होती है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन। देन इसके अलावा अगर अपने बात करके चले, इसके अंदर स्टूडेंट्स लगभग होती है इक्कीस परसेंट मीथेन, ठीक है ना। बड़ी बड़ी गैसें जो रहेंगी वो ये रहेंगी, और इसके अलावा स्टूडेंट इसके अंदर लगभग अट्ठाईस परसेंट रहेगी, वो रहेगी कार्बन मोनोऑक्साइड। तो ये तीन के ही घटक पूछे जाएंगे। बाकी तो देखो थोड़ी थोड़ी गैसें तो आपको पता ही है कि सारी गैसें इसके अंदर पाई जाएंगी, पर बड़ी बड़ी गैसें जो पाई जाएंगी वो आपके क्या पाई जाएंगी, ये वाली गैसें ही पाई जाएंगी स्टूडेंट्स। समझ आ गई आपको ये वाली। लगभग जो क्वेश्चंस आपके क्रिएट होते हैं ना वो स्टूडेंट्स यहाँ से क्रिएट हो जाते हैं, कोयले से लेके या गैस से लेके। अब मैं आपसे कुछ और पॉइंट हैं वो शेयर कर देता हूँ कि स्टूडेंट्स की ज़्यादातर ना अपने अगर अपने बात करके चलें कि जैसे सड़कों के अंदर अपने को ध्यान होगा कोल तार का यूज़ किया जाता था, कोल तार का। और कोल तार है ना स्टूडेंट्स, ये कई चीज़ों का मिक्सचर माना जाता है। वैसे ये इसको बोल दिया था कचरे का मिक्सचर है ये वाला चीज़ होता, तो ये पेट्रोलियम, जो पेट्रोलियम पदार्थ होते हैं ना स्टूडेंट्स, उन्हीं का ही ये एक लास्ट के अंदर जो कह सकते हो गाढ़ा गाढ़ा लेसदार जो चीज़ बच जाती है वही कोलतार रहता है। आजकल क्वेश्चन आएगा कि सड़कों के निर्माण के अंदर कोलतार को किस चीज़ ने रिप्लेस कर दिया है, तो आपको ध्यान रखना है आजकल ना स्टूडेंट इसको रिप्लेस कर दिया है बिटुमेन ने। किसने रिप्लेस कर दिया स्टूडेंट्स? बिटुमेन ने रिप्लेस कर दिया है। ये आपको ध्यान रखना है। अब मैं आपको लास्ट पॉइंट कुछ शेयर कर देता हूं कि जो अभी तक अपनों ने स्टडी की है, कोयला स्टडी हो गया आपका, गैस के रिगार्डिंग अपने पास स्टडी कर लिया। अब मैं आपको बता रहा हूं कुछ द्रव ईंधन के बारे में। द्रव ईंधन की बात आती है स्टूडेंट्स, अपने माइंड के अंदर सबसे पहले आता है पेट्रोल। पेट्रोल जिसको अपने स्टूडेंट्स गैसोलीन के रिगार्डिंग भी बोलते हैं स्टूडेंट्स। गैसोलीन इसलिए बोला जाता है क्योंकि एक्चुअल में क्या होता है, पेट्रोल जो है ना ये स्टूडेंट्स अगर आप इसको छोड़ देते हो तो ये उड़ जाता है। इसका यूज कहाँ किया जाता है? बड़ा बड़ा वाहनों में ईंधन के रूप में। इसके बाद अगर अपने बात करके चलते हैं कैरोसिन, कैरोसिन का कहाँ कहाँ यूज किया जाता है स्टूडेंट्स, तो आपको बता देता हूँ जो जेट वायुयान होते हैं ना, जो जेट वायुयान होते हैं ना उनके अंदर ईंधन के रूप में स्टूडेंट्स किया जाता है आपके कैरोसिन का यूज किया जाता है। देन तीसरे नंबर पे अगर अपने बात करके चले डीजल, इसके अलावा भी मैं आपको बता देता हूँ स्टूडेंट्स कि अपने को पता ही है कि घरेलू जो ईंधन होता है आपका उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। लाइट या बिजली बनाने के लिए जो जनरली अपने घरों में देखते हैं ना, दीप, दीपक जगह अगर जगाते हैं उसके अंदर, बट जो बड़ा पूछा जाएगा वो यहाँ से पूछा जाएगा, तो आपको इसको थोड़ा अच्छे से कंसिडर कर लेना है। अब बात करते हैं डीजल की बात करके चले, डीजल क्या आता है, जो भारी मोटर वाहन है उनमें स्टूडेंट्स इसका प्रयोग किया जाता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है स्टूडेंट्स आपका। और इसके बाद आ जाता है वैसलीन, ये चीज़ अपने बहुत कम पढ़ते हैं वैसलीन। लास्ट पॉइंट मैं आपको इसके अंदर बता देता हूँ, जो वैसलीन है ना स्टूडेंट, इसका यूज़ किया जाता है पेट्रोलियम जेली बनाने में, पेट्रोलियम जेली बनाने में, और इसको औषधियों में भी यूज़ करते हैं।
बट जो बड़े बड़े पॉइंट थे वो मैंने आपको कवर करवा दिए जो पहले वाले में, ये बहुत कम पूछे जाते हैं बट फिर भी मैंने आपको इसके अंदर कंसिडर करवा दिए। सो आई होप आपको ये वीडियो भी पसंद आएगा स्टूडेंट्स। रूटीन में देखते रहोगे ना, वो gk के नोट्स प्लान करते रहोगे तो आपके सारे के सारे क्वेश्चन है वो आपके कवर अप हो जाएंगे। और एक मैंने पहले भी कहा था कि मैं एक क्विज के ऊपर भी वर्क कर रहा हूँ ताकि आपके लिए एक डेली के पच्चीस क्वेश्चन की क्विज लेके आऊँ और आप उनको स्ट्राइक करो। अगले दिन मैं उसी क्विज़ को अपने अंदाज से सॉल्व करवाऊंगा और अपने अंदाज से मतलब उनके आसपास जो भी क्वेश्चंस बनने वाले हैं उनको भी मैं आपके साथ जो है वो शेयर करूंगा स्टूडेंट्स से, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने नॉलेज को स्टूडेंट एक्सपेंड कर पाएँ। स्टूडेंट्स मैंने वही कहा, ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक कीजिए। यूट्यूब में अगर आप देखोगे जहाँ आप वीडियो देख रहे हो तो नीचे ना स्टूडेंट शेयर का एक लिंक आता है। तो मैं ये आप सभी को एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप ना सभी कैंडिडेट जब वीडियो देखते हो, जो वीडियो भी आपको अच्छा लगता है आप उसे ना स्टूडेंट अपने यूट्यूब चैनल के अंदर शेयर पे जाओगे, फेसबुक के को लिंक करना है या आप व्हाट्सएप को लिंक करना है, आपके, आपके पास लिंक आ जाएगा। आप अपने फ्रेंड सर्किल में इसको शेयर करें। ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट जितने सब्सक्राइब करेंगे उतना ही ज़्यादा स्टूडेंट्स हमें और ज़्यादा वर्कआउट करने में स्टूडेंट्स मज़ा आएगा। Students thank you for watching, thank you students.